हे गाईस असलाम उलेकुम फिर से एक बार मैं आजाई हूँ एक नई रेसिपी लेके लेसेन का गोश तो चलिए सबसे पहले हम तीन से चार चेमच तेल को गरम कर लेते हैं तेल गरम होने के बाद इधर मैंने सूखे मिच को अच्छी तरह से भून ली है इधर मैंने एक चार स पानसुके मिच्छी है भून लेने के बाद एक जार में इसे ट्रांस्वर कर लेजए इसी जार में एक दस से ग्यारा लसन के कली ले लेते हैं इसका हम पेस बना लेते हैं अब वही तेल मैं इधर मैंने आधी प्यास को चॉप करके डाल दिया है प्यास को अच्छी तरह से भून लेने के बाद 250 ग्राम मटन प्यास की साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए मिक्स कर लेने के बाद जो मैंने इधर सुके मिच और लेसन का पेस्ट बना के रखा था क्षाइडे है इसे हम एंड कर लेते हैं अच्छी तरह से मिकस करते रहें एक दो मिनिट के लिये एसे ही मिकस कर लें थोड़ा पानँ दाल के मिकस कर लेते हैं अभी रश्रसकेल पीपों नमक करले यह बहुत ही यम्मी होता है कमेंट में जरूर ट्राइक करके कमेंट में जरूर बताइए लास्ट में थोड़ा कस्तूरी महती दाल के हम कुकर को मुझ देते हैं एक चार ची पांच सिटी आने तक अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छी नगे तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले लाइक और कमेंट जरूर कीजिए थांक यू थांक यू फर वाचिंग